Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं हूं अभिलाष और आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे Precis Writing का पार्ट फाइव और ये प्रैक्टिस सेट फाइव होगा, जिसमें आपको इस कंप्लीट सीरीज़ को देखना है और सारे जितने भी पैसेज इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, जिस टाइप के अलग-अलग टाइप के बन सकते हैं, वो सब मैं आपको इस सीरीज़ के अंतर्गत कराने वाला हूँ। तो आप इस पूरी प्लेलिस्ट को जरूर देख लेना, सारे इंपॉर्टेंट जो प्रेसिक्स है वो आपको मिल जाएंगे इस सीरीज़ में। राइट फ्रेंड्स, तो इनको आप अच्छे से तैयार कर सकते हो। राइट, तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास की। आपको इस तरह से पैसेज मिलेगा और आपको सबसे पहले इसको पढ़ना है और उसके बाद जो है थीम डिसाइड करना है। ठीक है, तो ये पैसेज जो है आपका 193 वर्ड्स का है टोटल। ठीक है, इसको आप कैसे बेसिकली समझोगे मैं बताने की कोशिश करूँगा आपको। तो सबसे पहले आप देखो, एक चीज़ और आप लोग कमेंट करके एक दो लोगों ने पूछा कि अगर कोई वर्ड मीनिंग नहीं आती इसमें तब क्या कैसे करेंगे। तो देखो, आपको पहले से ही पढ़ते रहना है। ठीक है, ये एकदम से नहीं होगा कि अगर आप डायरेक्ट एग्जाम में जाओ और वहाँ पे नए वर्ड आपको मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। आपको पहले से ही पढ़ते रहना है, वर्ड मीनिंग वोकैब वगैरह थोड़ा सा बेटर आपकी प्रैक्टिस करते रहना है, ताकि आप सभी वर्ड्स को जो नॉर्मल कॉमन वर्ड्स हैं वो सभी आप उनको जानते हो। ठीक है, बाकी कोई अगर न्यू वर्ड आता है तो वो आप स्किप करके पूरी सेंटेंस की मीनिंग समझने की कोशिश करना, तो आपको समझ में आ जाएगा। एक आध वर्ड अगर नहीं भी आ रहे होंगे तो वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो कोशिश यही करनी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप आर्टिकल्स और अलग-अलग चीज़ें पढ़ो तो आपको आपकी English ऑलरेडी बेटर हो जाएगी। राइट, तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर पढ़ते हैं क्या दिया हुआ है इसमें, किस बारे में टॉपिक है। जैसे कि English education and English language have done immense goods to India in spite of their glaring drawbacks. The notions of the of democracy and self government are the born of English education. Those who fought and died for Mother India's freedom were immersed in the cradle of English thought and culture. ठीक है, यहाँ पर आप दोस्तों बताया जा रहा है कि English एजुकेशन और English लैंग्वेज जो है इस, इसकी वजह से इंडिया का काफ़ी फ़ायदा हुआ है। हालांकि इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी थे। ठीक है, जो नोशंस हैं, जो भावनाएं धारणाएं हैं डेमोक्रेसी की और सेल्फ गवर्नमेंट की, वो भी English एजुकेशन से ही बॉर्न हुई हैं, उनकी शुरुआत भी यहीं से हुई है। और those who fought and died for Mother India freedom nursed in cradle of English thought and culture, यानी जिन्होंने, जो लोग हमारी मदर इंडिया यानी कि जो हम भारत के लिए जिन्होंने अपनी कुर्बानी दे दी या जो उनके लिए लड़े, वो सभी जो हैं एक तरह से English थॉट और कल्चर में पढ़े बड़े थे। ठीक है, the West made contribution to the East, the history of Europe has fired the hearts of our leaders. Our struggle for freedom had been inspired by the struggles for freedom in England.
America and France. ठीक है, यहाँ पर बताया जा रहा है जो हिस्ट्री है यूरोप की वो की फायर्ड हुई है, हमारे लीडर्स के दिलों में आग लगा दी एक तरह से, और जो स्ट्रगल है फ्रीडम का वो इंस्पायर किया गया था इन्हीं फ्रीडम जो कि इंग्लैंड, अमेरिका और फ्रांस में हुए थे, right. If our leaders were ignorant of English and if they had not studied this language, how could they have been inspired by these historic struggles for freedom in other lands? तो दोस्तों यहाँ पर आप, यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर English लैंग्वेज इनको अगर नहीं पता होती हमारे फ्रीडम फाइटर्स को, तो उस केस में हम जो हैं कैसे वे सभी जो हिस्टोरिक स्ट्रगल्स था फ्रीडम का उससे कैसे बेसिकली वो इंस्पायर्ड हो पाते। ठीक है, तो यहाँ पर फ्रीडम के बारे में बात हो रही है, English लैंग्वेज या फिर English की इंपॉर्टेंस के बारे में बात हो रही है, राइट। आगे दोस्तों बढ़ते हैं। English therefore did us great good in the past and if properly studied will do immense good in future. ठीक है, यानी English की वजह से जो है काफ़ी हद तक हमारा पास्ट बेटर हुआ है और हम प्रॉपरली इसको स्टडी करें तो हमारा फ्यूचर भी बढ़िया होगा, बेटर होगा, right. English is spoken throughout the world for international contact, our commerce and trade, for the development of our practical ideas, for the scientific studies, English is indispensable. ठीक है, यहाँ पर आप बता सकते हो English का काफ़ी अहम रोल है, चाहे वो कॉन्ट्रैक्ट, कॉमर्स एंड ट्रेड में हो, डेवलपमेंट में हो या साइंटिफिक स्टडीज़ में हो, right. English is very rich in literature. Our own literature has been made richer by this foreign language. ठीक है, English जो है काफ़ी रिच लिटरेचर है इसका, और जो हमारा खुद का लिटरेचर है वो भी काफ़ी रिच हुआ है इस लैंग्वेज की वजह से। ठीक है, तो it will really be fatal day if we all together forget Shakespeare, Milton, Keats and Shaw. तो इस तरह से यहाँ पर आपको पूरा पैसेज दिया गया था। यहाँ पर ओवरऑल अगर आप ध्यान दो तो English के बारे में ही फोकस किया गया था, पूरा फोकस जो है English लैंग्वेज के ऊपर कि English लैंग्वेज की वजह से क्या-क्या बदलाव आए, क्या-क्या चीज़ें हुई। ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। तो अब आपको दोस्तों क्या करना है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर बताओगे कि इसका टाइटल क्या होना चाहिए। ठीक है, वीडियो को पॉज करेंगे और अपने हिसाब से आपका क्या, आपके हिसाब से क्या इसका टाइटल होना चाहिए, आपको मैंने समझा दिया पूरा पैसेज जो दिया गया था। अब आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में टाइटल लिखना है। ठीक है, अब आगे हम लोग मूव करते हैं। अगली स्लाइड में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या इसका टाइटल रहेगा और कैसे इसका प्रीफिक्स लिखोगे। ठीक है, तो आई होप आपने कमेंट कर दिया होगा। आगे हम लोग मूव करते हैं। दोस्तों टाइटल जो आप इसका दे सकते हो वो सबसे इजी है, ये इंपॉर्टेंस ऑफ English एजुकेशन। ठीक है, English एजुकेशन की इंपॉर्टेंस, इसके ऊपर ही पूरा पैसेज था और यही इसका क्या हो जाएगा, यहाँ से टाइटल भी हो जाएगा, राइट। प्रीफिक्स इसका कैसे लिखोगे ये देख लो। प्रीफिक्स जो है ये 192 वर्ड्स में है। ठीक है, in spite of it defect English education, English language and English education have done immense good to India. ठीक है, यहाँ पर आपने शॉर्ट में पहला पैराग्राफ लिख दिया।
English education give us idea of democracy and self government. ठीक है, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ था, ये पूरा जो है यहाँ पर सेल्फ एजुकेशन के बारे में पूरा बताया गया था, सेल्फ गवर्नमेंट के बारे में बताया गया था सेकेंड और फर्स्ट लाइन में जो है, ठीक है, तो वो आप शॉर्ट में यहाँ पर लिख दोगे। उसके बाद देखो, our leaders were inspired by western thoughts, culture and struggles for freedom done by different countries. ठीक है, their historic struggles give us freedom not only in the past, English education necessary for making our future bright. ठीक है, यहाँ पर फ्यूचर की भी बात हो गई, जैसे कि पहले पैसेज में बताई गई थी। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर पैसेज में बताई गई थी कि हमारे फ्यूचर को भी ये क्या करेगा, काफ़ी अहम रोल निभाएगा फ्यूचर में भी, right. Being spoken throughout the world, English is necessary for international contact, trade, commerce and science. English is rich in literature and work of it great author can not be ignored. ठीक है, यानी कि आप यहाँ पर इस तरह से शॉर्ट में लिख सकते हो, पूरा पैसेज जो है इसको बिल्कुल समराइज कर सकते हो। और आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और पूरा टू द पॉइंट आपको लिखना है, सेम टू सेम यहाँ पर कुछ कीवर्ड्स आप ले सकते हो और उसके हिसाब से जो है आप अपना प्रेसिक्स लिखोगे बेस्ट वे में। ठीक है, तो आई होप आप लोग को समझ आ गया होगा कैसे बेस्ट पॉसिबल वे में आप लिखोगे इस तरह के प्रेसिक्स जब आएंगे आपके एग्जाम में तो। ठीक है, तो इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को जरूर देख लीजिएगा दोस्तों, और साथ ही साथ आप ऐसे और लेटर भी तैयार कर रहे हो तो इसकी प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इन सभी को आप प्रिपेयर कर लीजिए। ठीक है, और इन बुक्स को ले सकते हो आप जो आपकी Hindi English दोनों मिल जाएंगी। सेवेंटी प्लस टॉपिक्स जो है यहाँ पर से आप कवर कर सकते हो, विद इन वर्ल्ड लिमिट सारे के सारे टॉपिक मिलेंगे आपको, लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड होंगे। सेवेंटी प्लस टॉपिक्स यहाँ से आप कवर कर सकते हो और ऐसे लेटर दोनों ही सिंगल बुक में आपको मिल जाएंगे और लोएस्ट कॉस्ट में बुक मिल जाएगी आपको, एडिशनल थर्टी परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। राइट दोस्तों, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट पे इन बुक्स को ले सकते हो अपने एग्जाम के हिसाब से, C G L, C H S L, J S T या फिर I B P S P O के लिए। राइट फ्रेंड्स, तो आई होप आज की क्लास आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। और अगर आप में से कोई नया है तो आप लोग टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, इसमें आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिल जाएंगी और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ठीक है, और इसका लिंक मैं आपको कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो और आप सर्च भी कर सकते हो Studyguru Pathshala, ठीक है, टेलीग्राम पर। इसके साथ ही साथ आप अनअकैडमी पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, मेरे कोर्सेज को वॉच कर सकते हैं। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को, शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो। राइट, तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.